Hey plantaholics, welcome back to my channel. Hope you all doing well. Friends, in this video I am going to show you all a beautiful government garden जिसे राजकीय उद्यान भी कहते हैं, और ये है फ्रेंड्स Alambagh Lucknow में, और जिसका एड्रेस मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां जाकर चेकआउट कर सकते हो। और ये देखिए एंट्रेंस पे ऐसे आपको ये बहुत बड़ा सा गवर्नमेंट गार्डन और राजकीय उद्यान लिखा मिलेगा। और अब हम लोग चलते हैं अंदर, लेट्स गो। बहुत beautiful फ्रेंड ये गवर्नमेंट गार्डन है और फ्रेंड मैं कोशिश करूंगी इसको कवर अप करने की, ऑल्दो बहुत ज़्यादा बड़ा है। तो फ्रेंड जब आप एंट्रेंस में ऐसे एंटर करते हो तो यहाँ पे आपको ऐसे विंटर्स के जो प्लांट्स हैं वो देखने को मिलेंगे, जो कि इन लोगों ने पॉट में रखा हुआ है। काफ़ी हेल्दी से ये प्लांट्स हैं, ये देखिए पॉट्स में लगे हुए हैं। और फ्रेंड्स हम और थोड़ा सा आगे चलते हैं। देखिए पूरा ये इन्होंने लाइन से पूरा डिवीजन करके रखा हुआ है। और फ्रेंड्स अभी मैं आपको और आगे दिखा देती हूँ क्या क्या है यहाँ पर। और फ्रेंड्स ये देखिए बोगनवेलिया कितने beautiful से हैं। फ्रेंड्स देखिए गॉर्जियस कलेक्शन है इनके पास बोगनवेलियाज। मैं अभी आपको आगे भी दिखाऊंगी, आप देखिएगा वेरीगेटेड है और नॉन वेरीगेटेड है, हर तरीके का बोगनवेलियाज इनके पास है। और ये देखिए फ्रेंड्स कितना beautiful ये इनमें ब्लूमिंग भी हो रही है। फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा गॉर्जियस ये गवर्नमेंट गार्डन है और फर्स्ट टाइम मैं यहाँ पे विज़िट कर रही हूँ। I am simply amazed क्योंकि इतने ब्यूटीफुली तरीके से इन्होंने अरेंज भी करके रखा है सारे प्लांट्स को। ऐसे आप देख सकते हो स्टैंड्स में लगा के रखा हुआ है। ये पूरे फाइकस के प्लांट्स हैं जिन्हें इन्होंने स्टैंड्स पे लगाया हुआ है। और फ्रेंड्स ये मैं आपको पूरा दिखा दे रही हूँ कि इस तरीके से यहाँ से आप एंटर करने के बाद जब मुड़ोगे तो ये देखिए बोगनवेलियाज कितने गॉर्जियस से फ्रेंड्स लग रहे हैं। पीछे देखिए आप फ्रेंड्स, ये देखिए बोगनवेलियाज तो जस्ट अमेजिंग है, मतलब कोई भी ऐसा कलर नहीं होगा जो इनके पास ना हो। और इन्होंने बहुत ब्यूटीफुली तरीके से इनको पॉट्स में लगा के रखा हुआ है। फ्रेंड्स आप देख सकते हो बहुत ही अमेजिंग फ्रेंड्स इनके पास प्लांट्स का भी कलेक्शन है। इवन ट्रीज़ भी आप देखिए पीछे आपको साइप्रस पाम का जो सागो पाम होता है वो भी रखा हुआ है, लगा हुआ है प्लांट। और फ्रेंड्स ये इधर एक और ये जो गेट होता है एंट्रेंस का वो हालांकि बंद है। और ये देखिए यहाँ पे ये बोर्ड है, कुछ इन्होंने गर्मी और सर्दी के जो आपको एंट्री होती है कितने बजे होती है वो लिखा हुआ है। और फ्रेंड्स यहाँ देखिए फिर से बोगनवेलिया का कितना गॉर्जियस कलेक्शन है। फ्रेंड्स ये देखिए बहुत beautiful. और फ्रेंड्स लगा के भी इन्होंने इतनी ब्यूटीफुली रखा है कि आपका मन करेगा। इवन मैं इस समय ये अप्रॉक्स बारह या बारह बजे के थोड़ा ऊपर था क्योंकि लंच टाइम भी इन लोग का हो जाता है, तो उस समय ये जो इनकी गवर्नमेंट नर्सरी है जो कि इसी में ही है वो ये लोग बंद कर देते हैं फॉर एक बजे तक वो बंद रहती है। तो मैंने सोचा उस बीच में आप लोगों के लिए ये बहुत ब्यूटीफुल से इन्होंने जो गार्डन को मेंटेन करके रखा हुआ है वो भी शो करूँ कि कितना गॉर्जियस है। और आप यहाँ पे आके फैमिली के साथ भी आप यहाँ पे विजिट कर सकते हो। और फ्रेंड्स ये देखिए यूफोर्बिया मिली है, फिर से ये बुगनवेलिया, इनके पॉट्स भी कितने क्यूट से हैं, आप ये देखिए फ्रेंड्स बहुत ब्यूटीफुल से ये पॉट्स हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स बोगनवेलिया कितने गॉर्जियस और बहुत ज़्यादा अपीलिंग लग रहे हैं। इतनी मतलब अभी जैसे ही गर्मी और बढ़ेगी तब भी ये इतने अच्छे से ये प्रोफ्यूज़ ब्लूमर होते हैं समर्स के, तो बहुत अमेजिंग सा ये पूरा गार्डन लग रहा है। देखिए सब समर फ्लावरिंग प्लांट्स यहाँ पे लगे हुए हैं, ये देखिए फ्रेंड्स। और ये एक इन्होंने ऐसे कुछ बना के डीआईवाई बनाया हुआ है किसी चीज़ का और फ्लावर्स को लगाकर, ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स, बहुत ब्यूटीफुल सा ये हैट टाइप का है। और फिर यहाँ पे एक ये ऐसे स्टैचू बनी हुई है जो कि काफ़ी ब्यूटीफुल सी लग रही है मिड गार्डन में। और फ्रेंड्स ये देखिए कितना ह्यूज ये रबर जो वेरीगेटेड होता है उसका ये पूरा ट्री है, कितना बड़ा सा है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। ये देखिए फ्रेंड्स बहुत ब्यूटीफुल फ्रेंड्स, मैं तो अब नेक्स्ट टाइम फिर से यहाँ पे आऊँगी क्योंकि ये इतना ब्यूटीफुल इन्होंने गार्डन बना के रखा। अगर आप यहाँ पे इवनिंग में विजिट करो या फिर मॉर्निंग में आप आके विजिट करते हो तो बहुत ही अच्छा टाइम है समर्स के लिए, स्पेशली विंटर्स में आते हो तो आप किसी भी, आप दोपहर के भी टाइम में आइए तो कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन समर्स में चूँकि थोड़ी सी गर्मी तेज़ हो जाती है। और फ्रेंड्स लेकिन मैं शूट कर रही हूँ, मुझे किसी भी तरीके का कोई भी दिक्कत भी नहीं हो रही थी इतनी धूप होने के बावजूद, क्योंकि इतना जब आपको आई सूदिंग प्लांट्स देखने को मिलते हैं और ग्रीनरी ही आपको चारों तरफ फूल है और आपको ट्रीज़ हैं, प्लांट्स हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए फ्रेंड्स, ये एक कृष्ण वट का ट्री है फ्रेंड्स, ये भी काफ़ी ब्यूटीफुल सा है। मैं आपको थोड़ा सा दूर से दिखा देती हूँ, ये देखिए फ्रेंड्स। और ऊपर देखिए कितना बड़ा और स्टैब्लिश ये पूरा ट्री है, ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स। तो यहाँ पे जगह जगह पे उन्होंने ऐसे आ, कुछ मार्क्स भी लगा के लिख के नाम भी ट्रीज़ का भी रखा हुआ है, तो वो भी बहुत ब्यूटीफुल सा है। और फ्रेंड्स ये पैसेज देखिए कितना ब्यूटीफुल, इवन इतनी तेज़ धूप भी है और पूरे ये येलो जो फ्लावर्स हैं बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल से फ्रेंड्स ये लग रहे हैं। आप देखिए पूरा पैसेज इतना ब्यूटीफुल लग रहा है कि अगर आप कहीं आसपास Alambagh के रहते हैं तो आप तो यहाँ पे हमेशा ही आ सकते हो, लेकिन जो थोड़ा सा दूर जिनका घर है वो भी कोशिश करें अगर यहाँ पे मॉर्निंग या इवनिंग आने में, तो वो मतलब ये बेस्ट आप के लिए एक एज अ ट्रीट है किसी भी प्लांटोहॉलिक्स के लिए या फिर जो भी प्लांट्स लवर हैं तो उनके लिए तो ये एज अ ट्रीट है अगर आप यहाँ पे विज़िट करते हो। फ्रेंड्स बहुत ब्यूटीफुली तरीके से इन्होंने इस पूरे गार्डन को मेंटेन करके रखा है। And hats off to the government officials जिन्होंने इतना अच्छा आ, काम करके दिखाया। और जितने भी यहाँ पे जो माली माली लोग जो हैं, जो लोग ने इतने ब्यूटीफुल तरीके से प्लांट्स को अरेंज करके रखा है, सीरियसली हैट्स ऑफ, मुझे तो बहुत ज़्यादा ये अमेजिंग लगा। और फ्रेंड्स ये देखिए कॉस्मोस के कितने ब्यूटीफुल से ये प्रिटी से फ्लावर्स लगे हुए हैं। फ्रेंड्स पूरी टीम यहाँ पे मैंने जहाँ जहाँ पे देखा तो वहाँ पे जो माली अंकल्स थे वो पूरे काम कर रहे थे। इवन विमेंस भी जो थी, जो कि माली का काम करती हैं, वो लोग भी बहुत ही अच्छे से वर्क कर रहे थे। तो बहुत अच्छा भी लगता है कि आप किसी अगर गवर्नमेंट परिसर को आप देखते हो या government garden को देखते हो, वहाँ पे इस तरीके से आपको पूरा अरेंजमेंट मिले तो बहुत ही अच्छा लगता है और प्राउड फीलिंग भी होती है कि भाई गवर्नमेंट वर्क भी है और कितने अच्छे से हो रहा है। और फ्रेंड्स देखिए कितने ब्यूटीफुल से यहाँ पे आपको फ्लॉक्स के फ्लावर्स दिख रहे हैं। तो फ्रेंड्स बहुत अमेजिंग ये गार्डन है और आप अगर लखनऊ के हैं तो seriously please pay a visit to this garden, आप आ, को बहुत ज़्यादा ये पसंद आएगा। और फ्रेंड्स ये देखिए कितने गॉर्जियस, जहाँ कहीं पे भी आपकी नज़र जाएगी आपको सिर्फ फ्लावर्स ही फ्लावर्स दिखेंगे। और फ्रेंड्स ये देखिए कितना ब्यूटीफुल से यहाँ पे स्वीट विलियम के भी ये प्लांट्स हैं और फ्लावर्स लगे हुए हैं। और फ्रेंड्स ये देखिए ये यहाँ पे पूरा इनका बाहर रोज़ गार्डन इन्होंने पूरा बना के रखा, जिसका मैं अलग से एक वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूँ, क्योंकि फ्रेंड्स बहुत बड़ी ये बहुत बड़ा ये गार्डन है। और फ्रेंड्स आप ये जो इधर आपको ग्रीन कलर का कवर्ड दिख रहा है, ये इनका हाईटेक ग्रीन हाउस है, जिसका भी मैं वीडियो एक अलग से बनाऊंगी क्योंकि काफ़ी बड़े से एरिया में ये बना हुआ है। और फ्रेंड ये पैसेज है, हम फिर से लौट रहे हैं वापस को, तो ये ब्यूटीफुल से आपको यहाँ पे भी प्लांट्स देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा अमेजिंग ये गार्डन। और फ्रेंड ये देखिए ग्रीन हाउस कितना ब्यूटीफुल सा लग रहा है। तो फ्रेंड्स ओवरऑल तो बहुत ज़्यादा गॉर्जियस से यहाँ पे आपको प्लांट्स मिलेंगे। इवन फ्रेंड्स मैं आपको एंड ऑफ दिस वीडियो एक बहुत ही अमेजिंग ट्री दिखाऊंगी जो कि लखनऊ में मुझे तो नहीं दिखा, जो कि इतना बड़ा था, वो आपको एंड ऑफ द वीडियो देखने को मिलेगा। और फ्रेंड्स ये देखिए बोगनवेलियाज तो आपको हर जगह पे देखने को मिलेंगे। और ये देखिए पूरा इन्होंने बोगनवेलिया का ब्लॉक बना के रखा हुआ है। यहाँ पे कितने सारे फ्रेंड्स ये बोगनवेलियाज ये देख सकते हो आप फ्रेंड्स, क्योंकि कुछ इन्होंने बैरिकेटिंग भी की है तो वो हम वहाँ नहीं जा सकते हैं, तो वहाँ पे उन्होंने ऐसे पूरे पॉट्स में प्लांट्स को या आप कटिंग्स हैं जो वो भी लगा के रखी हुई है। देखिए बोगनवेलियाज का कितना गॉर्जियस कलेक्शन है फ्रेंड्स, बहुत ब्यूटीफुल फ्रेंड्स, इतना अच्छा लग रहा है, मैं इसको एक्सप्लेन नहीं कर सकती हूँ कि अगर मैं अगर इवनिंग के टाइम में आती तो सिंपली <laughs> तो बहुत ही अच्छा होता है, लेकिन मैं थोड़ा सा मॉर्निंग के टाइम पे मैं निकली थी, लेकिन आते आते सब दोपहर भी हो गई, लेकिन फिर भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। मैं नेक्स्ट टाइम तो ज़रूर आऊँगी इस beautiful से Government Garden पे, जो कि rajkiya udyan है। और फ्रेंड्स ये देखिए कितना ब्यूटीफुल और बहुत अच्छे से मेंटेन, मैं बार बार कह रही हूँ कि बहुत गॉर्जियसली इसको मेंटेन भी किया गया है, जो कि एक तरीके से जितने लोग भी इसके पीछे हैं, जो भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं या जो भी लोग हैं, माली से लेकर जिन्होंने भी, जिनका भी योगदान इस पूरे गार्डन को बनाने में है, सीरियसली उन्होंने काफ़ी मेहनत करी है और बहुत अच्छे से इस पूरे गार्डन को मेंटेन किया है। फ्रेंड्स जब आप भी आओगे तो आपको भी सीरियसली ये देखने में लगेगा भी। और ये चौराहा टाइप का फ्रेंड्स यहाँ पे इन्होंने ऐसा बनाया है, फोर पैसेज हैं जहाँ पे आप इन्होंने पूरा एक डिवीजन करके रखा है, जैसे कि बोगनवेलिया ब्लॉग मैंने आपको दिखाया, ऐसे ही इन्होंने पूरा गार्डन को डिवाइड किया हुआ है। फोर पैसेज हैं, आप स्ट्रेट में जाओगे देन बैक में आपका एंट्रेंस है जहाँ पे अब हम वापस चल रहे हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कितने क्यूट से प्लांट्स भी लगे हुए हैं। फ्रेंड्स इसके बाद यहाँ पे अनार प्रजाति के भी इन्होंने ट्रीज को लगाया हुआ है, इवन प्लांट्स भी लगे हुए हैं, जो कि प्रजाति इन्होंने पूरा इस बोर्ड पे भी लिखा हुआ है कि कौन-कौन सी प्रजाति के यहाँ पे ये अनार के ट्री लगे हुए हैं, जैसे कि आप अरक्ता और भगवा ये पढ़ रहे होगे। और फ्रेंड्स इसके बाद ये यहाँ पे टिकोमा की देखिए ब्लूमिंग कितने अच्छे से हो रही है, बहुत ही beautiful ये Government Garden है। और फ्रेंड्स इसके बाद मैं आपको दिखा दूं कि जो ये गवर्नमेंट नर्सरी है यहाँ पर, उसके लिए ये इसी तरीके से कटिंग्स को तैयार करते हैं और इसी के थ्रू ये प्लांट्स को भी बनाते हैं। आप देखिए कितनी एन नंबर ऑफ आपको यहाँ पे कटिंग्स मिलेंगी जिसके थ्रू ये प्लांट्स को बनाते हैं। फ्रेंड्स देखिए कितना beautiful ये भी कटिंग्स भी देखने में लग रही हैं। देखिए डुरंटा की कटिंग एकदम येलो येलो कलर की इनकी लीव्स ये भी बहुत beautiful सी लग रही हैं। और फ्रेंड्स अब मैं आपको दिखाती हूँ जिसके लिए मैं आपको कह रही थी कि मैं आपको एंड ऑफ दिस वीडियो दिखाऊंगी। ये है बादाम ट्री, जो कि कैन यू इमेजिन कि ये लखनऊ में पॉसिबल है, वो भी इतना बड़ा tree, not even a plant, ये तो बहुत ही beautiful सा ट्री है फ्रेंड्स, जो कि मैंने सोचा मैं आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, share और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप अभी जुड़े हो मेरे चैनल पे तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Hope you like the video. Thank you so much.